हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मैं DINESH SHARMA आज आपको भारत के संविधान के विषय में बताना चाहूँगा कि भारत का संविधान भारत की सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो आज की जो काम की बात है मैं स्टार्ट करता हूँ कि आज की काम की बात में मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत का जो संविधान है, भारत की समस्त प्रतियोगिता परीक्षाओं में भाग लेने वाले भाइयों बहनों के लिए काम की बात है कि आपको कौन सी constitution की बुक पढ़ना चाहिए, इंडियन constitution की कौन सी बुक पढ़नी चाहिए जो कि आपको बहुत सुविधाजनक हो। तो उसी के विषय में आपको बताना चाहता हूँ कि कौन सी बुक सबसे ज़्यादा उपयोगी होगी। ये तीनों जो बुक आज मैं बता रहा हूँ, ये तीनों बुक का मैं उपयोग कर चुका हूँ। मैंने और भी कई बुक का उपयोग कर चुका हूँ। मैं स्वयं प्रतियोगिता परीक्षा पास कर चुका हूँ, तो ये चीज़ों को मैं बेहतर समझता हूँ और बेहतर अच्छे से आपको बता सकता हूँ। ठीक है, तो इस संविधान की कौन सी किताब पढ़ना चाहिए उसमें हम आगे चलते हैं। मुख्य रूप से मैं तीन आपको किताबें बताऊंगा। देखते तो इंडियन constitution की एक ओपी राय की है, एक डॉक्टर जय नारायण पांडे की जो जनरली लॉ वाले पढ़ते हैं, और भारत का संविधान है डीडी बसु का, जो समस्त यूपीएससी के जो छात्र हैं वो पढ़ते हैं और यूपीएससी वाले सजेस्ट भी करते हैं। लेकिन ये भारत का संविधान डीडी बसु की बेहद टफ किताब है। ठीक है, तो आपको कौन सी किताब सबसे अच्छी होनी चाहिए? एक तो डीडी बसु किताब की जो भाषा है ये बहुत टफ है, तो कोशिश ये करना चाहिए जो बहुत ज़्यादा ये सब चीज़ों से वाकिफ नहीं है, जिनका बहुत बड़े कॉलेजों में नहीं पढ़ाई कर रहे हैं, छोटे कॉलेजों में पढ़ाई कर रहे हैं, तो ये किताब से बचना चाहिए आपको। ठीक है, ये किताब आपकी है बहुत अच्छी, लेकिन इसकी भाषा बहुत जटिल है। आपको कौन बेयर एक्ट पढ़ना चाहिए? सबसे पहले तो आपको बेयर एक्ट पढ़ना चाहिए। तो ये ओपी राय का द constitution ऑफ इंडिया जो है डिग्लोट एडिशन है, हिंदी भी है और अंग्रेजी भी है। तो आप छह सौ रुपए की किताब है, बहुत ही मस्त किताब है ये, बहुत जोरदार किताब है। इसमें हिंदी और अंग्रेजी इस तरीके से दोनों दिया हो, तो आप हिंदी के साथ अंग्रेजी भी सीखना बहुत जरूरी है कि कई बार क्वेश्चन पेपर में ऐसे शब्दों का हिंदी का इस्तेमाल करता है जो आपको बहुत कठिन होता है, तब आपको अंग्रेजी जानने की ऐसा लगता है कि इसका अंग्रेजी क्या होगा। जैसे कि आर्टिकल सत्रह में लिखा है, और भारत का जो संविधान है वो चार सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं उसके, और बाईस भाग है, बारह अनुसूची है। ये विषय मैं नहीं बताऊंगा अभी, केवल आपकी किताबों के विषय में बताऊंगा। ठीक है, जैसे धारा सत्रह में लिखा अस्पृश्यता का अंत, तो अब इसका हम चाहेंगे कि अंग्रेजी क्या हो तो हमको डिग्लोट एडिशन में मिल जाता है, एवोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी। ठीक है, तो इस तरीके से हमको अंग्रेजी जानना भी बहुत जरूरी होता है। तो आगे चलते हैं। आ, इस, इस किताब में कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है कि उसका जो आर्टिकल है संविधान का अनुच्छेद, वो सेम का सेम जैसा किताबों में लिखा वैसा का वैसा है, और कुछ टिप्पणी दी है, कुछ ला इसमें थोड़े बहुत जो इससे रिलेटेड मैटर है कोर्ट के वो दिया हुआ है। ठीक, तो ये किताब भी आपको बहुत ही उपयोगी होगी।
आ, इसके बाद चलते हैं भारत के संविधान का जयनारायण पांडे की जो किताब है, ये तो ये बहुत उपयोगी किताब है। ये उन्नीस सौ इकहत्तर में पहली बार छपी थी, उसका अभी लेटेस्ट मेरे पास एक तो 2016 का इसका संस्करण है, चार सौ नब्बे रुपये की किताब है। इसमें इतने ज़्यादा फैक्ट है किताब में, फैक्ट बहुत है, इसलिए इस किताब का मैं आपको बोल रहा हूँ कि ये किताब मैंने देखा कि सही में ये किताब बहुत ही उपयोगी है। तो अब मैं देखता हूँ कि आपको बताना चाहूँगा कि इस किताब में सही में क्या है। इस किताब को जब आप पढ़ोगे तो इसमें पहले तो constitution का पूरा हिस्ट्री ही दिया हुआ है। आप लोगों को देखिए, मैंने ये पीडीएफ फाइल बनाया है कि जब आप ये किताब खोलोगे तो इसका जो कंटेंट है, इसका जो संविधान की सूची है, विषय सूची है, विषय सूची में इतने शब्द दिए हैं कि जैसे पूरे किस तरीके से भारत का संविधान तैयार हुआ और पहले भारत में क्या-क्या रेगुलेशन एक्ट थे, जैसे 1726 का राजलेख, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना, एक्ट ऑफ सेटलमेंट, सत्रह सौ तिहत्तर का regulating act, Pitt's India act सत्रह सौ चौरासी और भारत सरकार का अधिनियम अठारह सौ अंठावन, अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ बानवे, उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ सत्ताईस, उन्नीस सौ पैंतीस, इसी सबसे ही तो कानून हमारा भारत का संविधान बना है। भारत का संविधान जो अंग्रेजों की जो व्यवस्था चल रही थी उसी से आ, ले लिया गया है। ठीक है, इस तरीके से इसमें बहुत ये डिटेल आपको दी हुई है और बहुत ही इसमें चीज़ें जो है कंपटीशन के हिसाब से बहुत काम की उपयोगी चीज़ें हैं और एक एक चीज़ का जो है अर्थ बताया गया है, समझाया गया है। हालांकि ये किताब जो एलएलबी करते हैं, एलएलएम करते हैं, वो लोग पढ़ते हैं, लेकिन आपको कंपटीशन में ये रहता है कि हमको कुछ भी चीज़ हमसे छूटना नहीं चाहिए, कोई भी चीज़ हमको जानने से बचना नहीं चाहिए और हर चीज़ हमको बननी चाहिए। सवाल ये है कि 400 पद है तो 400 पद में आपका सिलेक्शन होना चाहिए, आपका चयन होना चाहिए, आपको ज्ञान नहीं होना चाहिए, आपका सिलेक्शन होना चाहिए। ठीक है, ज्ञानी बनने के लिए थोड़ी पढ़ा जाता है, हमको नौकरी प्राप्त करने के लिए पढ़ा जाता है, इसलिए हमको कुछ नहीं छोड़ना है। इस तरीके से ये किताब जो पांडे की है बहुत ही उपयोगी मुझे जान पड़ी, इसीलिए मुझे आपको लगा बताना। खासकर खासकर इसमें आर्टिकल 21 के तो कम से कम 200 पेजों में, 150 पेजों में इसका डिटेल दिया हुआ है और उसका जो इतना डिटेल इस किताब में दिया है दूसरी किताबों में डिटेल नहीं दिया है, इसलिए मुझे लगा कि ये किताब आप लोगों को बताना बहुत ज़रूरी है। ये इसकी इस तरीके की समरी है पूरी किताब की और ये किताब बहुत उपयोगी है। दूसरी किताब मैंने जो पांडे की बताया हूँ, वो पांडे की ओपी राय की किताब बताया, उसमें हिंदी और अंग्रेजी दोनों दिया है। जैसे वाक स्वतंत्र आदि विषयक अधिकारों का संरक्षण, अब वाक स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, इसका हमको अंग्रेजी जानना है तो हम यहाँ से पढ़ेंगे। इसका अंग्रेजी भी दूसरे पेज में अंग्रेजी दिया है, to freedom of speech and expression, protection of certain rights regarding freedom of speech. इस तरीके से ये जो किताबें मैंने बताया बेहद उपयोगी है। आप इन तीनों किताबों में से आपको जो भी उचित लगे, जान पड़े, आप किताब खरीद सकते हैं। ये तीन किताब का मैंने जिक्र किया है शुरू में आपको। एक तो ये भारत का संविधान ओ डी डी बसु की किताब है, दूसरा ओ पी राय की किताब है जो छह सौ रुपये के लगभग है, तीसरी किताब है पांडे जी की है Doctor Jai Narayan Pandey, central law agency Allahabad की किताब है, आपको मिलेगी। जो भी लॉ की किताबें जहाँ भी मिलती है वहाँ पे ये किताब आपको आसानी से उपलब्ध मिल जाएगी। और ओपी राय की किताब ये भी जहाँ लॉ की किताब मिलती है वहाँ मिल जाएगी, और डी डी बसु की किताब वहीं मिल जाएगी आपको। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम जहाँ पे होते हैं किताब मिलती है वहाँ पे भी ये उपलब्ध रहती है। खासकर लॉ की किताब, लॉ की जो बुक्स मिलती है वहाँ जरूरी किताब आपको मिलेगी। आ, तो फ्रेंड्स, मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा? ज्ञान की ताकत आपको जानना चाहिए, काम की बात, इसी से आपकी तरक्की होगी, इसका आपका प्रोग्रेस होगा। मैंने आपको कहा था कि कोई भी ऐसी चीज़ जो आपको लगता है कि बताना चाहिए तो मैं आपको बताऊंगा, और जिससे कि आपका फ़ायदा हो, आपको काम की बात पता लगे। फ्रेंड्स, मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा? यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करिए। कोई ख़ास किस्म का और वीडियो चाहते हैं ख़ास किस्म के मैटर पे, यदि मेरी क्षमता होगी तो मैं बना सकूंगा। मेरे वीडियो में कहीं झूठ छल कपट का नहीं है, जो तीनों किताबें मैंने पढ़ा है उसी के बारे में आपको बता रहा हूँ। और मैं स्वयं कंपटीशन की किताबें पढ़ के कंपटीशन की किताब, कंपटीशन पास किया हूँ तो आपको बता रहा हूँ, जिसमें कोई छल कपट नहीं है। Thank you, Hare Krishna.